Hello student, welcome to my channel sharvan lecturer. जितने भी स्टूडेंट क्लास टेन में है, आज का ये वीडियो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यूपी boardexam 2023 का ये हिंदी का एक वायरल पेपर है। आप लोगों को जो 16 फरवरी का हिंदी का पेपर है, यही पेपर आप लोगों को boardexam में देखने को मिलेगा। ये आप लोगों का हिंदी का एक वायरल पेपर है, तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। मैं आप लोगों को सॉल्यूशन के साथ समझाऊंगा, तो आज की इस वीडियो को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना, अगर चैनल पर नया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। यह क्लास टेन हिंदी का एक वायरल पेपर है, जैसा 2023 boardexam में हिंदी का आप लोगों का 16 फरवरी को पेपर आने वाला है, ठीक है। पूर्णांक 70 नंबर का रहेगा, 70 नंबर का आपका पेपर रहेगा और आपके पास जो है 3 घंटे 15 मिनट का समय रहेगा, ठीक है। और यहां आप लोगों के कुछ नोट दिए हुए हैं, देख सकते हो। प्रारंभ के 15 मिनट पर साथी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है और प्रश्न पत्र दो खंड में है, आ और बा, ठीक है। आ वाला आपका रहेगा 20 अंक का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न, जिसका आंसर आप लोगों को ओएमआर सीट पर देना है। और आपका खंड बा रहेगा वो 50 नंबर का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, जिसको आप लोगों को कॉपी में अच्छे से लिखना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखो, जिसका आंसर ओएमआर सीट पर देना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग खंड आ देखो, इसमें आप लोगों का लिखा हुआ है निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सत्य है, उसे पहचान कर लिखिए। एक एक नंबर का क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव रहेगा। पहला प्रश्न है, शुक्ल युग की कला अवधि है, शुक्ल युग की कला अवधि कब तक है? ऑप्शन नंबर क्या है, 1850 ईस्वी से 1900 तक, या 1900 ईस्वी से 1920 तक, या 1919 ईस्वी से 1938 तक, या 1938 ईस्वी से 1947 तक। तो बच्चों वेरी इंपॉर्टेंट, इसमें जितने भी क्वेश्चन है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको boardexam में यहीं से सारा क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो हमारा 1919 से 1938 ईस्वी तक हमारा होता है शुक्ल युग की कलावधि, ठीक है। सारे क्वेश्चन आप लोगों को याद करना है और ये पूरा आप लोगों को क्वेश्चन तैयार कर लेना, ठीक है। छायोत्तर युग के प्रमुख कवि का नाम है, जो छायोत्तर युग है उसके प्रमुख कवि कौन है? ऑप्शन नंबर का है रामधारी सिंह दिनकर, खा है आप लोगों का डॉक्टर नागेंद्र, एंड गा है रामचंद्र शुक्ल, एंड घा है अध्यापक पूर्ण सिंह, ठीक है। तो छायोत्तर युग के प्रमुख कवि कौन है स्टूडेंट? तो छायोत्तर युग के प्रमुख कवि हैं रामधारी सिंह दिनकर। अगर आप लोग सही आंसर दोगे एक नंबर आपको तुरंत boardexam में मिल जाएगा, ये आप लोगों का बिल्कुल निश्चित होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोग आओ, क्वेश्चन नंबर 3, भगवत शरण उपाध्याय द्वारा रचित निबंध कौन सा एक नंबर का ऑब्जेक्टिव है। भगवत शरण उपाध्याय द्वारा रचित निबंध कौन सा है? ऑप्शन नंबर का है ठूठा आम, खा है ठेले पर हिमालय, एंड यहां गा आप लोग कर लेना नदी के द्वीप या दृष्टिकोण। तो बच्चों भगवत शरण उपाध्याय द्वारा रचित निबंध कौन सा है? तो वो हमारा है ठूठा आम। ठूठा आम जो है वो भगवत शरण उपाध्याय द्वारा रचित निबंध है, ठीक है। आपका क्वेश्चन नंबर 4 है, सारे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस वायरल पेपर में है, तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि सारा क्वेश्चन तैयार करके जाना, क्योंकि आप लोगों को boardexam में 90% लाना है तो बच्चा मेहनत करना पड़ेगा। रस मीमांसा के लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर का है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, खा है गुलाब राय, गा है भगवत शरण उपाध्याय एंड गा है जयप्रकाश भारती।
तो बच्चों रस मीमांसा के रचनाकार कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ऑप्शन नंबर का हमारा बिल्कुल सही है कि रस मीमांसा के जो रचनाकार हैं वो हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, शुक्ल युग के प्रमुख इतिहासकार हैं। शुक्ल युग के प्रमुख इतिहासकार बताना है। ऑप्शन नंबर का है डॉक्टर नागेंद्र, खा है हजारी प्रसाद द्विवेदी, गा है आपका बाबू गुलाब राय एंड घा है इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों जो शुक्ल युग के हमारे प्रमुख इतिहासकार हैं वो हैं बाबू गुलाब राय। कौन है? बाबू गुलाब राय, ठीक है, शुक्ल युग के प्रमुख इतिहासकार हैं। याद रखना जितना क्वेश्चन इसमें है, ठीक है। अब आप लोगों का क्वेश्चन नंबर सिक्स आ गया, निम्नलिखित में से आधुनिक काल के विशेषता कौन सी है? आधुनिक काल की विशेषता बताना है। ऑप्शन नंबर का है जीवन के यथार्थ की प्रधानता एंड खा है बौद्धिकता की प्रधानता। ऑप्शन नंबर का और खा दोनों या मुक्तक काव्य की प्रमुखता, ठीक है। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर का और खा दोनों हो जाएगा। इनकी दो विशेषता है, एक तो जीवन के यथार्थ की प्रधानता, एक है बौद्ध बौद्धिकता की प्रधानता, ठीक है। एक नंबर आपको तुरंत मिल जाएगा और एमआर सीट पर आप लोग गा वाला ऑप्शन लगा देना, ठीक है। अगला देखो सेवन नंबर क्वेश्चन है, साकेत महाकाव्य के रचनाकार किसने, किसके हैं या साकेत महाकाव्य की रचना किसने की है, ठीक है। ऑप्शन नंबर का है मैथिली शरण गुप्त, खा है जयशंकर प्रसाद, गा है नागार्जुन या हरिओध। तो बच्चों मैथिली शरण गुप्त जी ने साकेत महाकाव्य की रचना की है। कौन किया है? मैथिली शरण गुप्त जी ने। हमारा क्वेश्चन नंबर एट है कि प्रगतिवादी युग की दो विशेषताएं कौन सी हैं? प्रगतिवादी युग की दो विशेषताएं बतानी है स्टूडेंट, ठीक है। प्रगतिवादी युग की दो विशेषताएं। ऑप्शन नंबर का है सौंदर्य भावना, खा है करुणा तथा नैस्य की भावना, या मानवतावादी प्रवृत्ति, या विद्रोह एवं क्रांति की भावना, ठीक है। तो प्रगतिवादी युग की जो दो विशेषताएं हैं वो हमारा है गा मानवतावादी दृष्टिकोण और विद्रोह एवं क्रांति की भावना, यानी कि घा, गा और घा हमारा दोनों सही हो जाएगा, ध्यान रखना हमारा क्वेश्चन नंबर एट का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन आप लोग देखो, निम्न में से रीति काल के प्रमुख दो कवि कौन से हैं? रीति काल के दो कवि बताना है, एक है पद्माकर, एक है विहारी, या फिर का और खा दोनों, या सूरदास, ठीक है। तो रीति काल के जो तो प्रमुख कवि हैं बच्चों वो हैं विहारी और पद्माकर, ठीक है, दोनों हमारा सही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका खा, का और खा दोनों सही है, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है, सारा क्वेश्चन याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है कि ललित ललाम के रचयिता हैं, ठीक है। ललित ललाम के रचयिता कौन है? एक नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर का है पद्माकर, खा है मतीराम या भूषण या बिहारी। तो बच्चों जो ललित ललाम है इनके जो रचयिता हैं वो है मतीराम। कौन है? मतीराम। एक नंबर का ऑब्जेक्टिव है मतीराम, ठीक है। तो ये हमारा बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर अलेवन पर अब आप लोग आ जाओ, क्वेश्चन नंबर अलेवन पर, ठीक है। इसमें क्या पूछ रहा है, ध्यान से देखो कि हंसी हंसी भांजे देख दूल्हा दिगंबर को, पाहुनी जे आवे हिमाचल के उछाल में, ठीक है। निम्न में कौन सा रस है, आपको इसमें बताना है कि कौन सा रस है बच्चों, ठीक है। कौन सा रस है ये आप लोगों को बताना है। श्रृंगार रस, करुण रस, हास्य रस या वीर रस।
तो इसमें बच्चों कौन सा रस है? ठीक है, हँसी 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 का मतलब होता है हंसना, तो इसलिए इसमें हमारा हास्य रस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हास्य रस। और हास्य रस का जो अस्थायी भाव होता है वो हंसना ही होता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि हरिमुख मनहु मयंक पंक्ति में कौन सा अलंकार है? हरिमुख मनहु मयंक पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार, रूपक अलंकार, उपमा अलंकार या अनुप्रास अलंकार, ठीक है। तो कौन सा अलंकार है? इसमें हमारा जो अलंकार है बच्चों वो उत्प्रेक्षा अलंकार है। कौन सा है? उत्प्रेक्षा अलंकार। ऑप्शन नंबर का हमारा बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो, लिखकर लोखत लोहित लेख डूबा गया दिनमण अड़ा, ठीक है, और व्योम सिंधु सखी देख तारक बुंद बुंद दे रहा, ठीक है। इसमें पहले और तीसरे चरण में आपको मात्रा बतानी है, पहले और आप लोगों का जो तीसरा चरण है इसमें मात्रा बतानी है, ठीक है। तो पहले और तीसरे चरण में हमारी ग्यारह ग्यारह मात्राएँ हैं। ऑप्शन नंबर का बिल्कुल सही है, आप लोग काउंट कर लेना, मैंने ऑलरेडी बताया है कैसे काउंट किया जाता है, ठीक है। अगला देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि सुदर्शन शब्द में उपसर्ग है, सुदर्शन शब्द में उपसर्ग बताना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या है? निर या सु या सहृदय या बड़ा आ, ठीक है। तो सुदर्शन शब्द में जो उप, आपका उपसर्ग है वो है सु। क्या है बच्चों? सु, ठीक है, यानी कि आपका आगे सु लगा, उपसर्ग का मतलब आगे जोड़ना, तो आगे सु लगा हुआ इसलिए सु हमारा हो जाएगा। घबराहट शब्द में प्रत्यय है, देखो अब आपको जो प्रत्यय है वो पीछे जुड़ता है, ठीक है। तो घबराहट में हमारा हा और टा लास्ट में जुड़ा हुआ इसलिए हट हमारा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर का बिल्कुल सही है, ठीक है, ध्यान रखना। अब हमारा आता है बच्चों क्वेश्चन नंबर सोलह कि भवानी शंकर, भवानी शंकर में समास कौन सा है? तत्पुरुष समास, द्विगु समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास। सबसे पहले आप ध्यान रखना कि आपके सिलेबस में द्वंद्व और द्विगु समास है, तो इसी दोनों में से कोई होगा। तो भवानी शंकर में हमारा बच्चों द्वंद्व समास है। कौन समास समास है? द्वंद्व समास। ध्यान रखना, boardexam में लिख कर आना, छोड़कर नहीं आना। कमल राजीव जलज आज कहलाते हैं, मतलब आदि क्या कहलाते हैं? विलोम या उपसर्ग या पर्यायवाची या हमारा प्रत्यय। तो बच्चों ये उल्टा नहीं है, ये हमारा एक ही कमल का कई नाम है, ठीक है, तो इसलिए हमारा एक ही के अगर ज्यादा नाम हो तो वो पर्यायवाची होता है, ठीक है, पर्यायवाची हमारा गा वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन आ जाओ बच्चों, उन्नीस अठारह नंबर क्वेश्चन, ठीक है। इसमें है कि प्रत्येकम संधि विच्छेद है, प्रत्येकम का संधि विच्छेद है, प्रतिधन एका, प्रतिधन एकम या प्रत्येकम या फिर प्रतिधन एकम, ठीक है। तो प्रति, आ, आपका प्रत्येकम का संधि विच्छेद होगा प्रतिधन एकम, ऑप्शन नंबर खा हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर खा बिल्कुल सही है, ध्यान रखना, ठीक है। अब 19 नंबर क्वेश्चन बच्चों, मधुसह रूप है मधु का, ठीक है, मधुसा रूप है मधु का, इसको आप लोग चेक कर लेना, आप लोग इसका कमेंट बॉक्स में फटाफट कर दो, ठीक है, एच डब्ल्यू है, ये देख लो, इसको मैं बता देता हूं, हसेहु, ठीक है, रूप है हस का, तो ये हमारा है विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष बहुवचन, विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष बहुवचन, एक नंबर का ऑब्जेक्टिव है, ठीक है।
ये 20 मार्क्स का पहले आप लोगों को ऑब्जेक्टिव आएगा और उसका आंसर ओएमआर सीट पर देना है, ठीक है। और इसमें जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है बच्चों वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है boardexam 2023 के लिए, ठीक है। अब हमारा आता है खंडबा। खंडबा में आप लोगों का है सबसे पहले क्या है बच्चों, आप लोगों का 6 नंबर का आप लोगों का गद्यांश, ठीक है। 6 नंबर का आप लोगों का सबसे पहले गद्यांश आएगा। निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए, ठीक है। सबसे पहले बच्चों ये आप लोगों का पहला गद्यांश है, 6 नंबर आपको मिलेगा और गद्यांश आप लोगों को boardexam में लिख कर आना है, ठीक है। लिखा हुआ है, दूसरी बात जो इस संबंध में विचारणीय है, ठीक है, वह यह है कि संस्कृति अथवा सामूहिक चेतना ही हमारे देश का प्राण है। इसी नैतिक चेतना के सूत्र से हमारे नगर और ग्राम, हमारे प्रदेश और संप्रदाय और हमारे विभिन्न वर्ग और जातियाँ आपस में बंधी हुई हैं। जहाँ उनमें और सब तरह की विभिन्नताएँ हैं, वहाँ उन सब में एकता, यह एकता है, ठीक है। और इतना अंडरलाइन है, देख लो यहाँ तक अंडरलाइन है। इसी बात को ठीक तरह से पहचान लेने से बापू ने जनसाधारण को बुद्धिजीवियों के नेतृत्व में क्रांति करने के लिए तत्पर करने के लिए इसी नैतिक चेतना का सहारा लिया, ठीक है। अब सबसे पहले आप लोग इस गद्यांश को ध्यान से पढ़िएगा। जब आप लोग इस गद्यांश को ध्यान से पढ़ोगे ना तो आपको पता चल जाएगा किस चैप्टर से लिया गया। सबसे पहले हर जगह संस्कृति की बात की गई है, ठीक है, भारतीय संस्कृति, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहले आप लोग और ध्यान से समझना, इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इस अंडरलाइन वाले पोर्शन को ध्यान से पढ़ना। अंडरलाइन वाले को कम से कम 2 से 3 बार पढ़ लेना। जब आप इसको 2 से 3 बार पढ़ लोगे ना तो फिर आप लोगों को इसका अर्थ ऑटोमेटिक समझ में आता चला जाएगा। सबसे पहले आपसे क्वेश्चन 3 पूछेगा, 3 क्वेश्चन पूछेगा बच्चों, और 3 क्वेश्चन में तीनों का आंसर देना। पहला, प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए। अब संदर्भ आप लोगों को लिखना है ना, तो संदर्भ के लिए मैं आपको बता देता हूं, यह हमारा बच्चों भारतीय संस्कृति चैप्टर से लिया गया। किस चैप्टर से, मैं यहां लिख देता हूं, भारतीय संस्कृति चैप्टर से, ठीक है, भारतीय संस्कृति चैप्टर से। इसके जो लेखक हैं वो हैं आप लोगों का डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो अगर आप ये लिख दोगे ना, 2 नंबर संदर्भ का मिल जाएगा, ठीक है। आपका पाठ का नाम, लेखक का नाम लिखना है, 2 नंबर आपको संदर्भ का मिल जाएगा तुरंत। अब आपका गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या तो मैंने बताया है ना बच्चों कि आप लोग इस जो आपका अंडरलाइन वाला है इसको 2 से 3 बार ध्यान से पढ़ लेना, फिर आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। और क्रांति के लिए बापू ने किसका सहारा लिया, तो इसी को इसी गद्यांश में आपको मिल जाएगा, इसका भी आंसर 2 नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को गद्यांश 6 नंबर का तुरंत फिक्स हो गया। अगर ये नहीं आता ना तो आगे आओ, इसको करो, ठीक है, ऑप्शन भी है। हे भगवान, तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, ठीक है, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख नहीं मिलेगी? क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर जीवित नहीं बचा रह जाएगा जो ब्राह्मण को 2 मुट्ठी अन्न दे सके? यह असंभव है, फेर दीजिए पिताजी, मैं कांप रही हूं, इसकी चमक आँखों को अंधा बना रहा है, ठीक है। सबसे पहले यहां से यहां तक अंडरलाइन है, ठीक है। अंडरलाइन वाला को आपको मैंने बताया कि 2 से 3 बार पढ़ो, क्योंकि इसका आप लोगों को व्याख्या भी करना होता है, 2 नंबर आपको मिलता है, ठीक है। तो ये अंडरलाइन वाला सबसे पहले ध्यान से पढ़ लेना, ध्यान से समझ लेना, फिर आप लोगों से इसमें 3 क्वेश्चन पूछेगा। यहां ऑप्शन आपका क्या है, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखो। तो ये जो हमारा चैप्टर है, ये चैप्टर का नाम है ममता, ठीक है, और इसके जो लेखक हैं वो हैं जयशंकर प्रसाद। कौन है? जयशंकर प्रसाद, ठीक है। ममता चैप्टर है और जयशंकर प्रसाद जी इसके लेखक हैं, ठीक है। सारे जितने भी इसमें गद्यांश पद्यांश ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सारे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, आपसे रिक्वेस्ट है कि तैयार करके जाना। तीसरा है गद्यांश में किस कार्य को ईश्वर के विरुद्ध बताया गया है, गद्यांश में किस कार्य को ईश्वर के विरुद्ध बताया गया है, तो ये दो नंबर आपको मिल जाएगा। मतलब दोनों में से कोई एक करके आना boardexam में, छह नंबर आपको तुरंत मिल जाएगा, कोई नहीं काट सकता। आप सही से लिखना, प्रश्नोत्तर संख्या सब कुछ डाल के अच्छे से लिखना कि boardexam में जब कॉपी चेक करे एग्जाम में तो पता चले कि एक टॉपर की कॉपी है, ठीक है, इतना ध्यान रखना, ठीक है। तो अब आप लोगों का आता है पद्यांश। पद्यांश देखो, निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी एक का आपको करना छह नंबर मिलेगा, दो पद्यांश रहता है, किसी एक को करना रहता है, ठीक है। अब आपके ऑप्शन देख लो, पहला है ऊधव मोहि ब्रज बिसरत नाही, वृंदावन गोकुल वन उपवन संघन कुंज की छाही, और प्रात समय माता जसुमत अत अरुनंद देखत पावत, एंड माखन रोटी दहु सजावे अति हित साथ खवावत, गोपी ग्वाल बाल के संग खेलत सब दिन हसत सिरात, और सूरदास धनि धनि ब्रजवासी जिन्होंने हित जदुतात, ठीक है। तो इसमें बच्चों सूरदास वैसे भी लिख दिया तो सूरदास के कवि हैं और पद चैप्टर से लिया गया, क्या दिक्कत है इसमें, तो वैसे भी आप जान सकते हो। आप लोग उसकी व्याख्या कर देना, आपको पूरा नंबर मिल जाएगा, ठीक है। संदर्भ लिखना, प्रसंग, व्याख्या सब कुछ आप लोगों को छह नंबर मिल जाएगा। व्याख्या तो आपको बुक से पढ़ना ही पड़ेगा, जो इंपॉर्टेंट है उसको मैंने बता रखा है एक वीडियो में, ठीक है। अगर कहोगे तो मैं दोबारा बता दूंगा, ठीक है। इसमें देखो पहला आप लोगों को संदर्भ पूछेगा और हिंदी में अनुवाद करना, दो नंबर मिल जाएगा, ठीक है। एंड यहां फिर दो क्वेश्चन और है बच्चों, श्री कृष्ण किसके ध्यान में खो गए थे और वृंदावन गोकुल उपवन संग कुचंग छाई में आपको आशय स्पष्ट करना, इसका आप लोगों को अर्थ बताना है, ठीक है। अगर ये नहीं आता तो ये करो बच्चों, ये वाला सेना नायक राणा के भी, ठीक है, रण देख देख चाह भरे, एंड आप लोगों का मेवाड़ सिपाही लड़ते थे उत्साह से, छड़ मार दिया कर कोड़ों से, और रण किया उतर कर घोड़ों से, और राणा रण कौशल दिखा दिखा, ठीक है। अब आप लोग अगर वो नहीं आता तो इसको कर दो, ठीक है। इसमें भी वही चीजें हैं, तीन क्वेश्चन पूछेगा, एक तो संदर्भ प्रसंग व्याख्या पूछेगा दो नंबर का, फिर छड़ मार दिया कर कोड़ों से पंक्ति में निहित भाव स्पष्ट कीजिए, और फिर आप लोगों को इसमें अलंकार बताना है, ठीक है। तो मतलब आप लोगों को गद्यांश पद्यांश में ऑप्शन होते हैं, छह नंबर का रहेगा, कोई एक करना रहता है, दो रहेगा, दो में से किसी एक को करना। और इसमें जितने भी गद्यांश पद्यांश है boardexam के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें जितने जीवन परिचय हैं वो बिल्कुल तैयार कर लेना। निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय, उनकी रचना लिखना है, पांच नंबर का। रामचंद्र शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का मैंने पढ़ा रखा है और ये boardexam के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, ये पूरा वायरल पेपर है, तो इसमें जितने भी क्वेश्चन है boardexam के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और जयशंकर प्रसाद ये भी boardexam के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको भी तैयार कर लेना। भगवत शरण उपाध्याय, तो मतलब ये तीनों आप तैयार कर लेना, मतलब आप इसको तैयार करना या नहीं, लेकिन ये दोनों जरूर तैयार कर लेना, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद जी का एकदम हंड्रेड परसेंट आपका आएगा ही आएगा, तो मैं यहां लिख देता हूं हंड्रेड परसेंट, तो आप लोग इसको तैयार कर लेना, ठीक है। अगला देखो, लिखा निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय तथा उनकी रचना लिखना है पाँच नंबर का। सूरदास, सुमित्रानंदन पंत और सुभद्रा कुमारी चौहान। तो सूरदास का तैयार करना, सुमित्रानंदन पंत का तैयार करना, तुलसीदास जी का, ये तीन तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें देखो दो तो बता रखा था मैंने, इसको तैयार कर लेना, तो मतलब ये दो आ ही गया, ठीक है। अब आप लोग सुभद्रा कुमारी चौहान का तैयार करना या नहीं, लेकिन तुलसीदास का जरूर तैयार कर लेना, boardexam के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो पांच नंबर यहां से मिल जाएगा। अब बच्चों आपका आता है आगे आ, संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का करना है, ठीक है। अब यहां आपके दो गद्यांश हैं। सबसे पहले आरक्षक श्रीमान, ठीक है, अयम अस्य चंद्रशेखर आया राजद्रोही गत दिने अन्यो एंड असहयोगिता संभया एक्सा एंड आरक्षक, ठीक है। तो ये आप लोग बच्चों पढ़ लेना। और आप लोगों का अलछेंद्रा एंड ये सब चंद्रशेखरा इन चैप्टर से है, अगर वो नहीं आता तो यहाँ से आप ये भी उसी चैप्टर से लिया गया है, ठीक है। तो मतलब आप लोगों के लिए वाराणसी चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर तैयार कर लेना। और ये जो मैंने इसमें बताया है गद्यांश, ठीक है, संस्कृत का, इसको जरूर तैयार कर लेना, ठीक है। फिर आप लोगों का पद्यांश इसमें दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है boardexam के लिए, ये दो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पद्यांश है। निम्नलिखित संस्कृत पद्यांशों का आप लोगों को संदर्भ अनुवाद लिखना है पांच नंबर का। देखो, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्रान् पश्यन्तु मा कशीजा दुर्भागा भवेत्, ठीक है, इसको जरूर तैयार कर लेना। और हमारा अगला है मरणम मंगलम यत्र विभूषणम एंड भूषणम एंड आप लोगों का कैपीनम यत्र कैसे सह काशिकेन मोयते, ठीक है। तो ये दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है boardexam के लिए, आप इन दोनों को तैयार कर लेना boardexam के लिए। ये पूरा वायरल पेपर है, तो इन दोनों में से कोई एक करना है, ठीक है। एक श्लोक आप लोगों को लिखना है, अपनी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत खंड में से कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए। चार नंबर, सॉरी दो नंबर का रहेगा। एक श्लोक लिखना है, जो भी आपको याद है उसको लिख देना, जो इस प्रश्न पत्र में ना हो ये ध्यान रखना। मतलब इस दोनों को छोड़कर, इन दोनों को छोड़कर आप लोग जो श्लोक लिखना, ठीक है, इन दोनों को छोड़कर ये प्रश्न पत्र में है तो इनको आप बिल्कुल भी मत लिखना, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब आप लोगों का आता है स्टूडेंट, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसको मैंने बता रखा है। निम्नलिखित में से दो आपको दो आंसर देना, चार नंबर का, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बच्चों, चार नंबर आपको मिल जाएगा। और इसको मैंने बारह से पंद्रह बता रखा है, उसको तैयार कर लेना। पहला, गीतयः का संदेशा, चंद्रशेखरा स्वनाम किम आकथत एंड कुत्र लोह्यम विज्ञातम एंड वाताम शीघ्रम किम अस्ति एंड अस्त्रम मित्रम का भवती, ठीक है, चार नंबर। तो इन पांचों को आप तैयार कर लेना। मैं आपको बता रहा हूं कि हिंदी का एक वायरल पेपर है, आप लोग इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं उसको तैयार करके ही boardexam में जाना, ठीक है। तो ये पांच में से दो का लिखोगे चार नंबर मिल जाएगा। अगला देखो, निम्नलिखित में से कोई एक आपको विषय में निबंध लिखना है नौ नंबर का। छात्र के लिए पुस्तकालय की उपयोगिता, अपने मन से लिख सकते हो यार, छात्र के लिए पुस्तकालय की क्या उपयोगिता है, बहुत आसान है। एंड विज्ञान वरदान है अभी साहब मैंने बता रखा है, विज्ञान वरदान है अभी साहब तैयार कर लो, वन महोत्सव पर तैयार कर लो, ठीक है, इन सबको मैंने बता रखा है। योग शिक्षा आवश्यकता और उपयोगिता, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बच्चों पांच में से तीन से चार मैंने बता रखा था कि boardexam के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये पांच में से कोई दो से तीन चार तैयार कर लेना और खुद से भी तैयार कर लेना। प्रदूषण की समस्या तथा समाधान को जरूर तैयार कर लेना। प्रदूषण की समस्या तथा समाधान आपके boardexam के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
अगला देखो, आप लोगों को स्वपठित खंड काव्य के आधार पर प्रश्नों का उत्तर देना है तीन नंबर का। आपको एक खंड काव्य तैयार करना है बच्चों, जो भी आपके उधर आता है। जैसे हर एक ज़िले का अलग अलग खंड काव्य होता है, देख सकते हो बहुत सारे खंड काव्य हैं, तीन नंबर का है। और हमारे इधर तो भैया ज्योति जवाहर आता है, ज्योति जवाहर खंड काव्य, तो इसलिए सारे बच्चे जो भी जिस ज़िले में ज़िले में जो आता है उसको तैयार कर लेना, ठीक है। तो ये हमारा है बच्चों एक हिंदी का वायरल पेपर, ठीक है। अगर आप लोग ये पेपर सॉल्व करके boardexam में जाते हो, ये बच्चों एक हिंदी का क्लास टेन का एक 2023 boardexam का वायरल पेपर है, यही आपको 16 फरवरी को हिंदी का पेपर देखने को मिलेगा। तो जितने भी बच्चे देख रहे हैं इस वीडियो को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना, अगर चैनल पर नया तो सब्सक्राइब भी कर लेना। और भी मैं आप लोगों को सब्जेक्ट का पेपर लाऊंगा और हिंदी का मैराथन वीडियो आने वाला है, तो सभी लोग तैयार रहना देखने के लिए। तो चलो हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।